एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel Yojna gyan4u में, जहां हम आपके लिए सरकार द्वारा लाई गई नई नई योजनाओं की जानकारी देते हैं और उनके अपडेट्स आपके साथ हमेशा साझा करते रहते हैं। आज हम आपके लिए लेके आए हैं प्रधानमंत्री कन्या आशीर्वाद योजना आवेदन 2022, PM Kanya Ashirwad Yojana 2022। ये फेक है या फिर रियल है? ये महिला और बाल विकास मंत्रालय द्वारा जारी किया गया है। दोस्तों, आप सभी में इंटरनेट और सोशल मीडिया पर PM Kanya Ashirwad Yojana के बारे में तो सुना ही होगा, और अगर आपने अभी तक नहीं सुना है तो हम आपको बताएंगे कि आखिर यह कन्या आशीर्वाद योजना क्या है, प्रधानमंत्री कन्या आशीर्वाद योजना ऑनलाइन अप्लाई कैसे कर सकते हैं, और साथ ही कन्या आशीर्वाद योजना 2022-23 के लिए पात्रता मापदंड, आवश्यक दस्तावेज क्या है, और सबसे बड़ी बात यह कि ये योजना रियल है या फिर फेक है, इसकी पूरी जानकारी हम आपको यहाँ पर दे पाएंगे। तो दोस्तों, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर यह योजना आजकल बहुत ज़्यादा चर्चा में है। जिनको नहीं पता है उन्हें बता दें कि इस योजना के अंतर्गत देश की लड़कियों को 2000 रुपये की सहायता राशि प्रदान की जाने की बात कही जा रही है। इस राशि का उपयोग कहीं पर भी किया जा सकता है। इसके बारे में पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को यहाँ से सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन की घंटी जरूर दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत मिल सके और आप किसी भी जानकारी से वंचित ना रह सकें। अगर आपको हमारी दी गई जानकारी अच्छी लगे तो आप यहाँ से लाइक करें, अगर आपको दी गई जानकारी अच्छी ना लगे तो आप यहाँ से डिसलाइक भी कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री कन्या आशीर्वाद योजना का स्लोगन कुछ इस प्रकार से है। जब हम एक लड़के को पढ़ाते हैं तो केवल लड़का शिक्षित होता है, लेकिन अगर हम किसी लड़की को पढ़ाते हैं तो पूरा परिवार शिक्षित होता है। हालांकि ये बात बिल्कुल सही है, लेकिन दुख की बात तो ये है कि फिलहाल वर्तमान समय में केंद्र सरकार और राज्य सरकार द्वारा ऐसी कोई भी योजना ऑफिशियल तौर पर शुरू नहीं की गई है। PM Kanya Ashirwad Yojana 2022 को लेकर सरकार ने कोई भी अनाउंसमेंट नहीं की है, तो इसका सीधा मतलब यही है कि प्रधानमंत्री कन्या आशीर्वाद योजना पूरी तरह से फेक है। इस तरह की कोई भी योजना अभी सरकार ने लागू नहीं की है। प्रधानमंत्री कन्या आशीर्वाद योजना नकली। PM Kanya Ashirwad Yojana के अंतर्गत लड़कियों को बेहतर शिक्षा प्रदान करने के लिए गरीब परिवार की बेटियों को 2000 रुपये की सहायता राशि उनके बैंक खाते में ट्रांसफर की जाएगी, लेकिन ऑफिशियल तथ्यों के मुताबिक यह योजना पूरी तरह से फर्जी है। अगर आपको सोशल मीडिया या इंटरनेट पर इस योजना के साथ आवेदन करने के लिए कोई भी लिंक दिया जाता है तो आप आवेदन करने से पहले यह जान लें कि यह वह वेबसाइट पूरी तरह से फर्जी हो सकती है, क्योंकि जैसे जैसे टेक्नोलॉजी आगे बढ़ती जा रही है लोग इसका गलत इस्तेमाल भी करना शुरू कर रहे हैं। ज़्यादातर लोग इंटरनेट पर नए नए होते हैं, इसलिए वह ऐसी नकली योजनाओं के झांसे में फंस जाते हैं। ऐसी योजनाओं के आवेदन की वेबसाइट भले ही आपको बिल्कुल ऑफिशियल दिखाई दे, लेकिन यह वेबसाइट होती फर्जी है। विशेषज्ञों के मुताबिक यह चोरी करने का एक नया तरीका है। लोग पैसों के अलावा अब आपके निजी जानकारी के डाटा को भी चोरी कर सकते हैं, इसलिए किसी वेबसाइट पर आवेदन करते समय आप उसकी सच्चाई जरूर जान लो। ज़्यादातर सरकारी योजनाओं के आवेदन सरकारी वेबसाइट पर ही जमा होते हैं, जिनका डोमेन नेम ज़्यादातर डॉट जी ओ वी डॉट इन होता है। और इसके अलावा कभी-कभी सरकार कम समय में आवेदनों को डॉट इन और डॉट कॉम जैसे डोमेन नेम पर भी वेबसाइट पर आमंत्रित कर लेती हैं। और सभी जानकारी वेबसाइट में आप सरकारी लोगों को नीचे डिपार्टमेंट का नाम लिखा जरूर मिलता है। जैसे आप इन तथ्यों को आवेदन करने वाली वेबसाइट पर जरूर चेक कर लें। उदाहरण के तौर पर जैसे प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना सभी ऑनलाइन कार्य योजना के official portal P M Kisan dot G O V dot in के माध्यम से ही किए जाते हैं। इसलिए ध्यान दें, कभी भी किसी भी नकली वेबसाइट पर अपनी व्यक्तिगत जानकारी ना दें, क्योंकि ऐसी वेबसाइट हैं ज़्यादातर आपका पैसा और आपकी पर्सनल जानकारी चुराने के लिए ही बनाई जाती हैं। आवेदन करने से पहले वेबसाइट की जांच पड़ताल जरूर कर लें। आशा करते हैं कि आपको हमारी ये दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी और ऐसी जानकारियों के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें ताकि और लोगों का भी, आपके दोस्तों और रिश्तेदारों को भी ये जानकारी जल्दी से जल्दी मिल सके। धन्यवाद।